गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम आपके इंग्लिश ग्रामर में हम जेंडर जो टॉपिक है आपका वो हम पढ़ रहे थे और इसकी एक्सरसाइज ए हम कर चुके थे और एक्सरसाइज बी हम आज देख लेते हैं। Supply feminine for the following words हमें यहाँ मैस्कुलाइन जेंडर दिया गया है, उसका फेमिनाइन जेंडर हमें इधर इस तरफ़ लिखना था। तो जैसे इसमें फ़र्स्ट में है डॉग डॉग मीन्स कुत्ता। तो कुत्ता का जो चेंज होके जेंडर हम बताएँगे वो क्या हो जाएगा? कुत्ता का हिंदी में हो जाएगा कुतिया और इंग्लिश में उसे बोलते हैं बिच। बॉय मीन्स लड़का और लड़का का क्या हो जाएगा हिंदी में? लड़की। और लड़की को हम इंग्लिश में बोलते हैं girl G I R L girl. Uncle का चेंज कर दिया हमने आंट, प्रिंस का प्रिंसेस। हॉर्स मतलब घोड़ा और इसका हिंदी में जेंडर चेंज होके क्या हो जाएगा? घोड़ी। तो घोड़ी को हम इंग्लिश में बोलते हैं मेयर। बुल मीन्स सांड होता है या बैल होता है, आप उसको चेंज करके हमने क्या कर दिया? गाय हो जाता है उसका काउ, जिसे हम बोलते हैं फादर का मदर और एक्टर का एक्ट्रेस। अब देखते हैं इसकी एक्सरसाइज सी, हम देखेंगे। Put common gender under C and neuter gender under N in the given table below. हमें यहाँ जो वर्ड्स दिए गए हैं उनमें जो सी हमें दिया है, सी फॉर कॉमन नाउन का कॉमन जेंडर हमें यहाँ लिखना है और एन फॉर न्यूटर जेंडर, ये जो वर्ड है वो हमें इस तरफ़ लिखने हैं। हमने अब पढ़ा था कि कॉमन जेंडर क्या होता है, जो कॉमनली हम सब लोगों के लिए या सब वस्तुओं के लिए यूज़ कर लेते हैं, और न्यूटर जेंडर में सिर्फ वही चीज़ें आएंगी जो हमारी क्या होती है, निर्जीव जो होती है, जिनमें जान नहीं होती है। तो देखिए पहले हम कॉमन जेंडर लिख लेते हैं। कॉमन जेंडर में यहाँ है टीचर, तो टीचर चाहे वो आपके मैम हो या सर हो, आप दोनों को ही टीचर बुलाते हो, इसलिए हमने फर्स्ट वर्ड यहाँ लिख दिया है teacher. Doctor, friend, neighbour, student, monitor. अब हम लिखेंगे न्यूटर जेंडर में। न्यूटर जेंडर में है हमारे पास पेन, टेबल, बुक, ball, hut, apple. देखिए हमने इन इन चीज़ों को अलग अलग कर दिया है, दोनों जेंडर को अलग अलग हमने यहाँ लिख दिया है। अब आपको अपनी कॉपी में कौन कौन सी एक्सरसाइज करनी है इसमें से, आज आपको करनी है एक्सरसाइज बी और एक्सरसाइज सी, ये आप दोनों अपनी कॉपी में कर लीजिएगा।